आई आपका स्वागत है आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ मोनो स्मिंट्रमेटिक हाइपो कॉंड्रियाकल साइकोसिस के बारे में मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़कर मैं मनोविकार सेक्स्रोग सम्मोहन तथा व्यसमोगी तग्यों महाराष्ट में आकोला में प्रैक्टिस करता हूं एक 25 साल का लड़का मेरे पास में आये और वो इसलिए आये कि उसको तंबाकु और घुटका और सुपारी खाने की बह है और वो इसलिए लोगों को टालता था लोगों के पास में जायेंगा नी और फिर घर के लोगों को भी हो टालना अकेले अकेले रहना और उसके लिए फिर वह लवंग खाएंगा इलाइची खाएंगा बहुत मात्रा में या फिर तंबाकु खाएंगा या मुख्वास है और उसके लिए उसने काफी लोगों को बताया काफी exercise किया है gym join किया जो भी करना मर्जी बहुत सारा किया मगर वो उसको पक्का विश्वास है कि मेरे कंदे छोटे है हि को यह लोगों और कुछ लोगों का अशा होता है कि अपने वाड़ी में overseas the ड्le बाड़ी के बाड़ी के ओबर tähän के लिए यह लगता है कि कि मेरे भाड़ी का शेब बड़ाबर नहीं चेहरा बड़ाबर नहीं तक कि कुछ तब बॉड़ी के जो शेफ है या उसके जो अवय है उसके बारे में उसको लगता है कि उसके घट बढ़ है और तीसरा जो ऑलफेक्टरी मतलब बास हाना कि अब यह जो लोग है। यह इनका इनकेसा इनको जो प्राब्लेम इसके साथ में उनको एंग्जईटेजही होती है मनलब चिंता कुछ लोगों कोड़ेशन होता है कुछ नव्यजिस घ्राब हो जाती है इसके वजह से काम नहीं कर सकते लोगों को टालते रह थे उनको बहुत प्रियकुपाइड रहते हैं अपने दिमाग से और हैपोकॉंड्रियासिज जो है है इसको पटाया तो ठीक है बोलता मगर उसको तकलिफ होते रहती है मगर बोलता कि नहीं भी होंगी होंगी भी यहां किया यह डिलूजनल लेवल पर है इसका मतलब उनको पक्का विचारे कि यह तो ऐसा ही है ऐसे है ऐसा उनको लगता है और मानने को तयार रहते हैं और बॉडिली प्राबलम है और वो पक्का उनको विश्वास उनको बिलीफ है और वो हिलने को तैयर नहीं वो बिलीब से इसका हिलाच करना जरूरी है यह early stage में पकड़ में आया उनका हिलाच किया तो बहुत फैदा हो सकता है और आदमी उसका जीवन normally जी सकता है मगर यह जी इलाच पकड़ में नहीं आया मतलब इलाच नहीं किया बीमारी पकड़ में नहीं आई तो वो बढ़ते बढ़ते वो पुरा schizofrenia में convert हो सकता है पुरा पागलपना आ सकता है तो इसके लिए जैसा भी है आपके संपर्ख में ऐसे कोई लोग होंगे तो उनको जरूरी वीडियो शेयर करो और उनको पताओ कि यह बीमारी है अपने psychiatrist के पास में जाके इसका हिलाच करो आपको जान करें चाहिए तो हमारे number नीचे दिये है आप हमको online consultation कर सकते है call कर सकते है पूछ सकते है कि इसका हिलाच कैसा करना तो हम उसको हम उसके लिए आपको जानकारी देंगे और मैं कभी-कभी लोगों को मतलब लोग हमको बुलाते है भाशन दिने के लिए हमारा जो मकसद है mental health for everyone सबके लिए मानसिक्स वास्टिर वेसन मुक्त भारत तो आप rotary club में, lawence club में या आपके समाज में या कोई बड़े function में लोग हमको बुलाते हैं लोगों को हम educate करते हैं और वहाँ से लोगों का जीवन फिर अच्छा हो सकता है आपको इवीडियो अच्छा लगा तो ज़रूद शेर करो लाइक करो, सब्सक्राइब करो थैंक्स फ़र वाचिए लोगों करो